अब ये है पांचवें अध्याय का पच्चीसवां श्लोक। जो मनुष्य केवल परमात्मा में ही सुख वाला और केवल परमात्मा ही में ही रमण करने वाला है तथा जो केवल परमात्मा में ही ज्ञान वाला है, वह ब्रह्म में अपनी स्थिति अनुभव करने वाला ब्रह्म रूप बना हुआ सांख्य योगी निर्वाण ब्रह्म को प्राप्त हो जाता है। अब कह रहे हैं जिस जो वो बाह्य सुखों को ना लेकर केवल अंतः सुख को, अपनी आत्मा के सुख को, परमात्मा के सुख को लेता है। देखिए बाह्य पदार्थों में जैसे कुछ भी आपने अच्छा खाया, अच्छा पहना, अच्छा घूमे, तो कितने कितने टाइम का सुख है, थोड़ी देर का। पर जो आंतरिक सुख है वो आप हमेशा हर जगह हर समय ले सकते हैं। जैसे हम लोग किसी हिल स्टेशन पे जाते हैं गुरु भगवान के साथ, तो हमारा फाइव डेज़ का प्रोग्राम होता है, तो तीन टाइम वहाँ पहले दिन जाते हैं, सबको अच्छा लगता है। ब्रेकफास्ट में नई नई चीज़ें आती हैं प्रसाद रूप में, लंच में भी आती हैं, और पनीर दोनों टाइम मिलता है, नूडल्स एक टाइम ज़रूर मिलते हैं। बहुत अच्छा अच्छा प्रसाद होता है। सब लोग बहुत स्पेशली बच्चे लोग खूब प्रस, प्रस, प्रसन्न होके पाते हैं। फिर पांचवें दिन आते आते सबका मन इतना ऊब जाता है, अब लगता है घर की दाल रोटी अच्छी है। क्यों? आप शॉपिंग करके भी थक जाते हैं, आप खा खा के भी थक जाते हैं, आप घूम घूम के भी थक जाते हैं, आप हर चीज़ में थक जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो हमारा अपना स्वरूप नहीं है। हमारा अपना स्वरूप आत्मा है, परमात्मा है, उसमें ही सच्चा सुख है। तो गुरु कहते हैं जिसकी स्थिति आत्मा परमात्मा में है और जो निरंतर अपनी आत्मा में रमण करता है। अब देखिए ये तो मतलब सांख्य योग की बात बता रहे हैं, पर अगर हम थोड़ा भक्ति योग से देखें तो जो निरंतर नाम जप करता है और उसका मन भी मन भी भगवान में लगा, काफ़ी हद तक वो भगवान की कुछ लीलाओं का, कुछ बातों का कुछ याद करता रहता है, कोई गुरु की वाणी का, बहुत से लोग वाणी भी लगा लेते हैं और जप भी करते रहते हैं, तो मन इधर उधर नहीं जाता है, भागता नहीं है मन। तो इधर से देखते हैं कि जप करने से भगवान की स्मृति स्थिति काफ़ी बनी रहती है, उससे मन इधर उधर नहीं भागता है। थोड़ा थोड़ा विचार भी करते रहना चाहिए, संसार किसका है, ये शरीर संसार सब भगवान का है। हमारे हाथ में बहुत कम, बहुत बहुत कम है।
तभी कहा करने में सावधान, होने में प्रसन्न। तो जो भी कर्म मिला है उसे सामने आ जाए, उसे सावधानी पूर्वक होने दें, वो भी करें नहीं, होने दें। करने और होने में फ़र्क है। शरीर में सब क्रियाएं होती हैं और हाथ पैरों से हम कर्म करते हैं। तो जब हम ये जान लेते हैं कि सब क्रियाएं हो रही हैं, ठाकुर जी की कृपा से, गुरु की कृपा से सब हो रहा है, मैं कुछ नहीं करता, तो कह रहे हैं वो अपनी आत्मा के सुख में ही रमण करता है। उसको वही याद, वही स्मृति, वही नाम जप, वही भगवान की लीलाएं, वही भगवान का नाम, वही भगवान से प्रेम, उधर ही अपने ध्यान को रखें। और परमात्मा में ही सुख वाला है। उस, उसको उसी में लगता है सच्चा सुख। जो सुख पाऊँ मैं राम भजन में, सो सुख नाही अमीरी में, मन लागो मेरो यार फकीरी में। फकीरी मतलब फिक्रों से खाली। तो वास्तव में फिक्रों से हम खाली तभी होते हैं जब हमारा मन भगवान में लगता है। परमात्मा में रमण करने वाला तथा केवल परमात्मा में ही ज्ञान वाला है। उसके मन में संसार के संसार के ज्ञान की तो कोई लिमिट ही नहीं है। आप मेडिकल कर लीजिए तो आपको इंजीनियरिंग का कुछ नहीं आता, इंजीनियरिंग कर लीजिए तो मेडिकल का कुछ नहीं आता, दोनों कर लीजिए तो एमबीए का कुछ नहीं आता। तो कोई संसार के ज्ञान का तो कोई एंड he नहीं है। वो केवल परमात्मा में ही ज्ञान वाला है। वो परमात्मा के ज्ञान में सं-, देखिए परमात्मा को जानने से सब कुछ जानना हो जाता है। आपने भगवान को जान लिया तो आपने सब कुछ जान लिया, और आपने सब कुछ जान लिया और परमात्मा को नहीं जाना तो आपने सब कुछ नहीं जाना, क्योंकि सबका मूल परमात्मा है। एक गुरु की वाणी में बात सुनी थी कि एक संत थे, तो हमने देखा कि उनके पास संस्कृत, एक महात्मा ने बताया अपना अनुभव, मैंने देखा कि संस्कृत की बहुत सारी किताबें वगैरह रखी थी। तो मैंने कहा कि ये आपको सब आती हैं, ये आपने कैसे रखी हुई हैं, आप तो यहाँ एकांत में रहते हैं, ये आपने पढ़ी हैं? बोले नहीं पढ़ी तो नहीं है मैंने, पर मैं इनको पढ़ लेता हूँ। बोले कैसे पढ़ लेते हैं? बोले एक बार मैं एक महात्मा के पास गया था तो उन्होंने मुझे महामंत्र दिया, हरे कृष्ण हरे कृष्ण महामंत्र, मैं बहुत श्रद्धा और विश्वास से जपता हूँ, तो मुझे संस्कृत पढ़नी आ गई इसी मंत्र की कृपा से। तो देखिए परमात्मा में ही ज्ञान वाला है। वो कहते, गुरु ने बताया कि तुमने परमात्मा को जान लिया तो सब कुछ जान लिया, और परमात्मा को नहीं जाना तो तुम्हारा ज्ञान कितना भी जान लिया, तुम कितने भी इंटेलिजेंट हो, कितने भी होशियार हो, फिर भी तुम्हारा ज्ञान अधूरा है। वह ब्रह्म में अपनी स्थिति का अनुभव करने वाला।
वो हर समय उसकी स्थिति ब्रह्म में है, मतलब उसकी स्थिति भगवान, उसके कोशिश कर ये रहे हमारी कि हमारे मन में भी भगवान की बात चले या नाम जप चले या गुरु के प्रति श्रद्धा विश्वास चले, हमारा ध्यान इधर ही रहे, संसार की तरफ ना भागे, और मन में भी चले और बाहर भी हमें यही दिखाई दे कि है ही भगवान। हमारे मन में राग द्वेष ना आए, मन में काम क्रोध ना आए, है ही भगवान। जैसा अम्मा जी कहते थे, स्वामी राम सुखदास जी भी कहते हैं, है ही भगवान कह के चुप हो जाओ। कोशिश करें कि हमारी मन में संकल्प विकल्प कम से कम हो, है ही भगवान कहकर हम चुप हो जाएं कि है ही भगवान, है ही भगवान, है ही भगवान, भगवान से अन्यत्र कुछ नहीं। There is nothing but God, everything is God and everywhere is God. कह रहे हैं ऐसा यहाँ सांख्य योगी जो ब्रह्म रूप बन गया, जब आप सब हर समय आप उसी में रमण करते हैं, उसी में सुख वाले हैं, उसी का ज्ञान है, तो आपकी स्थिति ब्रह्म में हो जाती है। आप अम्मा जी का पक्का कराया, है ही भगवान में वो स्थित हो जाता है। देखिए हमारी स्थिति तो भगवान में है ही, क्योंकि भगवान ही है, पर क्योंकि हमारा आकर्षण संसार की तरफ इतना ज़्यादा हो जाता है तो जो हमारी जो है भगवान है उधर से हमारा ध्यान हट जाता है। कभी खाने पीने में चला जाएगा, कभी दूसरों दूसरे में चला जाएगा, कभी राग द्वेष में चला जाएगा, कभी दोष दृष्टि में चला जाएगा। पर बार बार अपने को बताइए मेरा लक्ष्य क्या है, मेरा लक्ष्य क्या है, मेरा लक्ष्य है भगवान। जब भी मन इधर उधर जाए तो अपने मन से पूछिए मेरा लक्ष्य क्या है, मैं यहाँ क्यों आया था, मेरा लक्ष्य है भगवान, तो क्यों मैं इन बेकार की बातों में फंस रहा हूँ। तो अगर मन जाने भी लगे तो मन को झट वापस ले आइए, उस चीज़ पर ब्रूड मत करिए, उसको खींचिए मत। भगवान ने कहा जहाँ जहाँ भी हे अर्जुन तेरा मन जाए वहाँ से हटाकर फिर मेरे में लगा, फिर मेरे में लगा। अब इसमें से गीता जी में से थोड़ा सा पढ़ते हैं। संसारिक ज्ञान को आरंभ और अंत होता है, पर परमात्म तत्व के ज्ञान का ना आरंभ होता है ना अंत, वह नित्य निरंतर रहता है। इसलिए सम्यक परमात्म तत्व ही परिपूर्ण है। ऐसा ज्ञान सांख्य योगी में नित्य निरंतर और स्वतः स्वाभाविक रहता है। कह रहे संसारिक ज्ञान का तो आरंभ और अंत होता है, पर परमात्मा का ज्ञान जो है उसमें निरंतर स्थिति रह सकती है। भाई आप कुछ भी पढ़ते हैं तो पढ़ेंगे और फिर वो ख़त्म हो जाएगा, पर भगवान में स्थिति हर समय रह सकती। ब्रह्म निर्वाणम में बताया कि जिसमें कभी कोई हलचल हुई नहीं, होगी नहीं और हो सकती नहीं, ऐसा निर्वाण अर्थात शांत ब्रह्म।
जब ब्रह्मभूत सांख्य योगी का व्यक्तित्व निर्वाण ब्रह्म में लीन हो जाता है, तब एकमात्र निर्वाण ब्रह्म ही शेष रह जाता है, अर्थात साधक परम तत्व के साथ अभिन्न हो जाता है। अब इसमें उन्होंने बताया है कि उसकी जो अपनी आयनस है, अपनी मैं है, वो मिट जाती है। देखिए, हम सबके अंदर एक मैं है, एक आइनस है, एक हमारी ईगो है। तो ego gone gone all of the troubles. तो जो अहंकार है उसका कि मैं कुछ हूँ, वो वो टोटली मिट जाता है और सिर्फ ब्रह्म रह जाता है। तो जब हमको अहंकार होता है तभी हमें सब बातें टच करती हैं, सब बातें फील होती हैं, सुखी दुखी होते हैं, परेशान होते हैं, सब बातें होती हैं। और जब हमारी स्थिति ब्रह्म में हो जाती है तो फिर हमारी ईगो ख़त्म हो जाती है, हमारी मैं ख़त्म हो जाती है, हमारा जो व्यक्तित्व है, हमारी जो अपनी एक अलग आइडेंटिटी है, वो भगवान से मिलकर एक हो जाती है। मतलब मैं कौन हूँ? है ही भगवान, है ही आत्मा। तो वो जो उसकी मैं थी, जब मैं ख़त्म हुई तो वो ब्रह्म से मिलकर एक हो गई। जैसे गुरु ने बताया, घटाकाश, मटाकाश और महाकाश। तो घड़ा टूटा तो मटाकाश में मिल गया, मठ टूटा मतलब कमरा टूटा तो महाकाश में मिल गया। तो ऐसी हमारी ईगो गई तो हम परमात्मा तत्व को प्राप्त हो गए। अब दूसरा श्लोक पढ़ते हैं, ये पच्चीसवां श्लोक है। जिनका शरीर मन बुद्धि इंद्रियों सहित वश में है, जो संपूर्ण प्राणियों के हित में रहते हैं, जिनके संपूर्ण संशय मिट गए हैं, जिनके संपूर्ण दोष नष्ट हो गए हैं, वे विवेकी साधक निर्वाण ब्रह्म को प्राप्त होते हैं। बार बार कह रहे हैं, मतलब कौन ब्रह्म को प्राप्त होता है, यानी किसकी स्थिति ब्रह्म में रहती है। भगवान कह रहे हैं जिनका शरीर मन और बुद्धि इंद्रियों सहित वश में है। शरीर भी वश में है, खाना नहीं, बोलना नहीं, करना वो नहीं करता है। कब मन भी वश में है, नहीं सोचना तो नहीं सोचना, नहीं परेशान होना तो नहीं परेशान होना, नहीं ये बात मैं नहीं सोचना चाहता तो वो एकदम हटा लेता है अपने मन को। इसमें मैंने देखा है गुरु की कृपा से, गुरु की कृपा से समझ में आता है, नाम जप बहुत हेल्प करता है। आपका मन किसी बात को रिपीट कर रहा है, आप नाम जप करना शुरू कर दीजिए तो बात फ़ौरन कट जाती है। तो कह रहे हैं जिसकी बुद्धि, इंद्रियां, मन, शरीर सब वश में है, उसका सब कुछ वश में है, इंद्रियां भी वश में है, इधर उधर आंख नहीं चलाएगा, बुद्धि बेकार में नहीं, संसार की बातों में नहीं चलाएगा, वो अपने भगवान में रहता है। जो संतुष्टि, तृप्ति और प्रीति है वो परमात्मा में ही है, वो संसार में नहीं। आप कितना भी पैसा कमा लीजिए, कितना भी नाम कमा लीजिए, कितना भी पद प्रतिष्ठा प्राप्त कर लीजिए, उसका एक नशा तो हो जाता है पर शांति नहीं। तो एक मिनट में आदमी ज़ीरो हो जाता है।
तो कह रहे हैं जिसकी शरीर, इंद्रियां, मन, बुद्धि सही शरीर वश में है, जो संपूर्ण प्राणियों के हित में रत है। देखिए बार बार इसमें आया है, गुरुजी बताते हैं सर्वभूत हिते रता, इसमें लिखा हुआ है लास्ट में सर्वभूत हिते रता, जो संपूर्ण प्राणियों के हित में रत है और जिसके सब संशय मिट गए और उसके मन में संशय नहीं है कि मैं ये करूं कि मैं वो करूं, मैं मैं ये काम करूं कि वो काम करूं, मैं ये साधना करूं कि वो साधना करूं। उसने अपनी एक साधना पकड़ ली, सत्संग सेवा, सत्संग सेवा सुमिरन सत्संग। जो सेवा सामने आ जाए वो कर दो, और जो निष्काम सेवा आ जाए वो कर दो, वो हो जाए, और सुमिरन जप करो और सत्संग करो। उसने तीन चीज़ें पकड़ ली, सेवा सुमिरन सत्संग। उसके मन में कोई संशय नहीं है, कोई कुछ भी करता रहे, उस गुरु की बताई रीति से वो अपने सेवा सुमिरन सत्संग में लगा रहता है। जिनके संपूर्ण दोष नष्ट हो गए, अब उनके मन में कोई दोष भी नहीं है। देखिए दोष मन में आ जाते हैं, देखिए गुरु ने कहा कि फ़ौरन कह दें I am sorry, please forgive me, thank you God. हमसे गलतियां हो जाती हैं, गुरु भगवान कहते हैं हम मुझसे हमसे बहुत गलतियां हुई, हे नाथ मुझे माफ़ कर दीजिए, I am very sorry, please forgive me, शुक्राना। तो बार बार भगवान से सबसे हम अपनी गलतियों की माफ़ी मांगते रहे, उससे हमारे अंदर दैन्य आता है, हमारा ईगो झुकता है, हमारी मैं कम होती है, दोष कम होते हैं, क्योंकि मैं से ही सारे दोष आते हैं। विवेकी साधक निर्वाण ब्रह्म को प्राप्त होता है। इसमें विवेक पे बहुत महत्व दिया है कि उसका विवेक बहुत ज़्यादा जागृत रहता है कि संसार रहने वाला नहीं है, असत्य है और परमात्मा ही रहने वाले हैं और उन्हीं में हमको मन लगाना चाहिए। बोला इतने दिन सत्संग करके भी शरीर संसार को अपना माना तो क्या करा? हमने इतने दिन सत्संग किया पर शरीर संसार को ही अपना माना तो क्या किया? कुछ नहीं किया, हमने सच को तो नहीं पकड़ा। अब इसमें गीता जी में क्या कह रहे हैं कि जिसने दृढ़ संकल्प कर लिया है कि मुझे भगवान की ओर ही बढ़ना है, भगवान ही मेरा लक्ष्य है, तो उसकी शरीर इंद्रियां मन अपने आप वश हो जाते हैं। संसार से वैराग भी आ गया है और उसका मन हट गया है कि मुझे तो भगवान की तरफ ही चलना है, यही मेरा लक्ष्य है। तो उसकी शरीर इंद्रियां मन अपने आप वश हो जाते हैं। और बोले वश में होना क्या है कि उसका राग द्वेष का अभाव हो जाता है, उसके मन में राग द्वेष नहीं रहते। और जब राग द्वेष हमारे ख़त्म हो जाते हैं तो प्रत्येक क्रिया हमारी दूसरों का हित करने वाली होती है। शरीर इंद्रियां मन बुद्धि को अपने और अपने लिए मानने से। कह रहे जब तक हम ये जानते हैं कि शरीर, इंद्रियां, मन और बुद्धि मेरे लिए हैं, मुझे सुख मिले, मुझे आराम मिले, मेरा नाम हो, मेरी प्रतिष्ठा हो, मुझे बड़ा पद मिले, बोले जब तक हमें ये होता है, अब तक ऐसी भावना होती है, तब तक शरीर, इंद्रियां, मन, बुद्धि हमारे वश में नहीं होते। हमें अपनी मैं के लिए हमें कुछ भी चाहिए तो शरीर, इंद्रियां, मन, बुद्धि वश में नहीं होंगे। और अगर हमारा दृढ़ निश्चय हो गया है कि मुझे भगवान में ही लगना है, भगवान में ही बढ़ना है, तो ये ऑटोमेटिकली वश हो जाते। जब हायर गोल होता है, एक बच्चे को भी देखिए, अगर आईआईटी में आना है, मेडिकल में आना है, तो वो अंट संट नूडल्स, बर्गर, ये वो अंट संट नहीं खाएगा। क्यों? उसका बड़ा एम है। जो लोग ओलंपिक्स में जाते हैं वो एक एक साल, डेढ़ डेढ़ साल आ, वो नहीं देखते हैं, फ़ोन नहीं देखते हैं, मोबाइल नहीं देखते, कोई चीज़ नहीं खा, पिज़्ज़ा बर्गर नहीं खाते। तो उसका हायर गोल है ना, और तो हमारा तो हाईएस्ट गोल है भगवान। तो कह रहे हैं जिसका हाईएस्ट गोल है उसके शरीर, इंद्रियां, मन, बुद्धि स्वतः ही वश हो जाते। फिर सर्वभूत हिते रता में ये कह रहे हैं सांख्य योगी की सिद्धि में व्यक्तित्व का अभिमान मुख्य बाधक है। हमें क्यों नहीं भगवान का निश्चय होता सांख्य योग में? कह रहे हैं कि हमारा जो शरीर का अभिमान है वो मुख्य बाधक है। अब शरीर का अभिमान कैसे मिटे? उन्होंने कहा संपूर्ण प्राणियों के हित में प्रीति ही उसके व्यक्तित्व को मिटाने का सुगम उपाय। देखिए हम सेवा तो करा देते हैं, मैं जैसे अपनी एक बात बता रही हूँ कि जैसे हमने कह दिया भाई ज्ञात का सेवा सेवा आई और हमने ये वाला भंडारा या ये वाली चीज़ गोवर्धन पे करा दी या वहाँ करा दी राधा कुंड पे या बरसाने में करा दी, पर हमने अपने हाथ से तो नहीं करी। तो जब हम सेवा दूसरों के द्वारा कराते हैं तो वो हमें उस उससे लाभ होता है, पर वो एक जो भाव है सबका वो नहीं मिल पाता। पर जब हम खुद जाके करते हैं तो उसकी बात ही अलग होती। तो ये कह रहे हैं जो संपूर्ण प्राणियों के हित में रहते हैं, उससे क्या होता है, उसकी मैं मिट जाती है, उसको अपनी मैं नहीं रहती कि मैं सुख लूँ। तो जितना जैसे माँ जो है वो किचन में प्रसाद बनाती, सब बच्चों ने खा लिया, सास ससुर ने खा लिया, माता पिता ने खा लिया, सबको खिला दिया। अब उसको अपने सुख, अपने सुख, अपने खाने की, अपने सुख की इच्छा नहीं रहती। भाई सबने खा लिया तो वो बोले, कहते ना माँ तो चूल्हे विच पई है, वो सबको खिला के ही संतुष्ट हो जाती। क्यों? क्योंकि वो उनको अपनी आत्मा मानती है ना कि मेरे अपने हैं।
और जो ज्ञान योगी है वो सब में भगवान देखता है, तो वो ये देखता है सब मेरे अपने हैं, ये मेरी आत्मा है। आप बताइए, सब हमारी आत्मा नहीं है? सब हमारी आत्मा नहीं है, सब हमारी आत्मा है, है ही आत्मा। तो एक तो हम सेवा करते हैं कि हम दूसरे की सेवा कर रहे हैं, इसकी सेवा कर रहे हैं, इसकी सेवा कर रहे हैं, मैंने इतनी सेवाएं करी। वैसे तो कहते हैं सीधे हाथ से दो, उल्टे हाथ को पता भी ना चले। तो कह रहे हैं सर्वभूत हिते रता का मतलब क्या है कि भाई जैसे मुझे कष्ट हो रहा है, मैं भूखी हूँ तो मुझे भूख लग रही है, तो इसमें इस हम इस, इस शरीर को कुछ अन्न देंगे, तो ऐसे ही ये सब मेरी आत्मा है, मेरी आत्मा है मतलब मेरा ही अपना आप है, तो इनको भी, इनके शरीर में भी भूख लग रही है, इनके, इनके पेट में भी भूख लग रही है, इन्हें भी अन्न दो, तो इनको तृप्ति देंगे तो मुझे तृप्ति आ जाएगी। जैसे मानिए हमारे यहाँ पांच साधक हैं, तो अब हमने खुद तो खा लिया, इन्हें नहीं खिलाया, तो क्या होगा, अरे इनको नहीं खिलाया, तो जैसे हमने हमको ने हम अपने को नहीं खिलाया, तो जैसे माँ को होता है कि सारे मेरे बच्चे संतुष्ट हो जाएं, ऐसे ही हमको सब हमारे बच्चे हैं, सब हमारी आत्मा है, सब हमारा अपना आप है। सबको पहना के, उड़ा के, खिला के, पिला के, सब उसको संतुष्टि आती है, तृप्ति आती है कि मेरा अपना आप है, मेरी अपनी आत्मा है। अब इसमें गुरु बता रहे हैं कि जैसे हम अपने शरीर के सब अंगों को सुख पहुंचाते हैं, जैसे संपूर्ण प्राणियों के हित में स्वाभाविक ही रति होनी चाहिए कि सबको सुख पहुंचे, सबका हित हो, कभी किसी को किंचन मात्र भी कष्ट ना हो। कारण कि बाहर से भिन्नता रहने पर भी एक परमात्म तत्व ही समान रूप से सब में परिपूर्ण है। अतः प्राणी मात्र के हित में प्रीति होने से व्यक्तिगत स्वार्थ भाव सुगमता से नष्ट हो जाता है और परमात्म तत्व के साथ अपनी अभिन्नता का अनुभव हो जाता है। अब बताया हम अपने शरीर के अंगों को बोल, ऐसा तो नहीं हम पैर में चोट लग जाए तो कोई बात नहीं है, पैर में चोट लग जाए कोई बात नहीं है, आँख बहुत इंपॉर्टेंट है, आँख में चोट नहीं लगनी चाहिए। पैर में चोट लग जाए तो भी हमें ही लगी और आँख में लग जाए तो भी हमें ही लगी। बताया कि ये सारा संसार परमात्मा का ही विराट रूप है, मेरी ही आत्मा है, हम सब एक ही आत्म तत्व है, सब में एक ही परमात्मा तत्व है। तो कहा कि जब हम सबकी, आ, सबकी सेवा करते हैं निस्वार्थ भाव से, हमें कुछ नहीं चाहिए, मेरा कुछ नहीं, किसी के दोष नहीं देखते।
किसी से राग द्वेष नहीं करते, तो हमारी स्थिति जो है वो ब्रह्म में हो जाती है। कहा निष्काम भाव से सेवा करने से, जैसे गुरु जी भी कहते हैं ना बार बार कि सबकी सबकी सेवा करो, तो कहा निष्काम भाव से सेवा करने से हमारी व्यक्तित्व मिट जाता है, व्यक्तित्व मिटा तो हमारी प्रीति भगवान से हो जाती है। जैसे लहरें समुद्र में लीन हो जाती हैं, ऐसी सांख्य योगी का निर्वाण ब्रह्म में लीन हो जाते हैं। जैसे दल तत्व में समुद्र लहरें ये दो भेद नहीं है, ऐसे ही निर्वाण ब्रह्म में आत्मा परमात्मा दो भेद। और ऐसे लहर सागर से भिन्न नहीं है, ऐसे ही आत्मा परमात्मा से भिन्न नहीं, और एक ही आत्म तत्व है। तो सबकी सेवा आपकी स्वयं की सेवा है, परमात्मा की सेवा है। ऐसा हमारा भाव हो जाए, हमने किसी को कंबल उड़ाया, हमें सर्दी लग रही है, भाई इतनी ठंड पड़ रही है, हम पांच पांच लेयर्स पहन रहे हैं, तो ऐसे और लोगों को ठंड नहीं लग रही होगी। एक होता है मैंने सौ कंबल बांटे, मैंने पाँच सौ कंबल बांटे, ये नहीं, इतनी ठंड पड़ रही है तो हम सबकी सेवा हो गई, मुझे भी तो ठंड लग रही है, ऐसे ही उस रूप में मुझे ठंड लग रही है, सबकी सेवा हो गई। देखिए, एक तो इतनी मैं होती है, इतनी आजकल मैं हो गई है कि वो सिर्फ अपने बारे में सोचता है, बस मैं मैं मैं। और दूसरा जो है वो अपने परिवार के बारे में सोचता, अपने परिवार तक सीमित है। तीसरा जो है वो अपनी फैमिली तक सीमित है, बड़ी फैमिली, मेरे भाई चाचा ताता ये वो। और एक है जो संत जो है, गुरु भगवान जो है, वो सबके लिए सोचते, सर्वभूते रता, वो सबके लिए सोचते। पूरा जब आप सबके लिए सोचते हैं और आपकी स्थिति ब्रह्म में होती है और आपकी दृष्टि ब्रह्म में होती है, तो आप निर्वाण पद को प्राप्त हो जाते हैं। बोला जो भगवान की प्रकृति है वो हर समय दे ही दे रही है, हम भगवान के ही अंश हैं, तो हमारे अंदर भी हमेशा देने का भाव होना चाहिए। देखिए अब कितना प्रकृति देती देती है, जैसे आजकल अमरूद आ रहा है, सेब आ रहा है, तो अबंडेंस है, जहाँ देखो भरे पड़े हैं ठेले, टमाटर आ रहा है, गोभी आ रहा है, ठेले भरे पड़े, तो प्रकृति दे ही दे रही है, भगवान दे ही दे रहे। तो मनुष्य को भी, मनुष्य का भी स्वभाव होना चाहिए देने का। हम परमात्मा के ही अंश हैं, तो पुत्र कैसा, पिता जैसा। गुरु कहते हैं कि selfless love is the highest action. दूसरों के प्रेम को फील करना प्रेम है, मानवता है, फीलिंग इज लाइफ. तो गुरु कहते हैं जो तो सबके हित के लिए जी रहा है। भगवान ने तो कहा सर्दी गर्मी सुख दुख हानि लाभ जीवन मरण, हे अर्जुन तू सब सहन कर। गर्मी आएगी तो गर्मी है, गर्मी है, गर्मी है, ठंड आएगी तो ठंड है, ठंड है, ठंड है, जो है ठीक है, सहन कर हे अर्जुन।
तो गुरु की कृपा से ही हमें सब समझ में आता है। तो भगवान जैसे गुरु कह रहे हैं कि सबके हित में रत करो, क्यों? क्योंकि सब एक ही परमात्मा है। अगर तुम सिर्फ अपने लिए जियोगे, अपने बारे में सोचोगे, अपने सुख के लिए रहोगे, तो तुम सेल्फ सेंटर्ड हो जाओगे और तुम निर्वाण ब्रह्म को कभी प्राप्त नहीं होगे। तुम्हारी कॉन्शियसनेस लार्जर नहीं होगी, है ना। लार्ज कॉन्शियसनेस तो बहुत विराट है ना, एक ही जो तत्व है वो तो विराट है और हम हैं सेल्फ सेंटर्ड, तो कैसे होगा? तो संत लोग जो होते हैं उनका, उनकी मैं जो होती है बहुत विराट होती है। जैसे एक माँ अपने बच्चों के लिए, बच्चे के लिए कर कर के कर कर के कर कर के थकती नहीं है। क्यों? क्योंकि वो बच्चा उसकी आत्मा है। आत्मा है मतलब उसने अपनी आत्मा वहाँ बसा रखी है, ये मेरा है, तो उसको कभी थकान नहीं होती, कितना भी कर लेगी। ऐसे ही जो ज्ञानवान है वो सब उस, उस, उनकी सब उनकी आत्मा है, सब उनकी अपना आप है। तो उनका प्रेम जो है वो विराट है और उस विराट प्रेम को सब फील भी करते हैं, गुरु के प्रेम को सब फील करते हैं। तो ये हमारी लार्जर कॉन्शियसनेस होती है। जब हम सबके हित के लिए जीते हैं तो हमारी मैं, हमारा व्यक्तित्व मिट जाता है और फिर शेष ब्रह्म ही रह जाता है। जैसे लहर सागर में मिल गई तो सागर रूप ही हो गई, ऐसी जिसकी मैं मिट गई वो ब्रह्म रूप ही हो जाता है। गुरु भगवान के अनंत अनंत शुक्राने। सब गुरु कृपा है, सब गुरु के शुक्राने हैं, उन्हीं की कृपा से सत्संग हो पाता है, उन्हीं की कृपा से गीता का अभ्यास हो पाता है। सारे शुक्राने, सारी कृपा गुरु भगवान की। हम हमेशा दैन्य में, सहनशीलता में, शुक्रानों में और प्रेम में रहे। राधे राधे भगवान जी, राधे राधे, जय श्री कृष्णा।